अपने YouTube channel study with Aman cool में। तो आज की इस वीडियो में हम class 9 के आपका संस्कृत का सिलेबस देखेंगे, जो कि 2023-24 सेशन का नए सेशन का पूरा सिलेबस है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपका पेपर आपको पता है 80 मार्क्स का आएगा एंड 20 मार्क्स आपके इंटरनल असेसमेंट के होंगे, जो कि आपकी टीचर देती है, और वो मार्क्स आपके परफॉर्मेंस, आपकी कॉपी कितने और आपके पीरियोडिक टेस्ट वगैरह में कितने मार्क्स आते हैं उसके बेसिस में मिलते हैं आपको। तो सबसे पहले हम देखते हैं आपका पेपर किस टाइप में आएगा। जो खंड का होगा यानी सेक्शन ए होगा वो 10 नंबर का होगा, सेक्शन बी आपका 15 नंबर का होगा, सेक्शन सी आपका 25 नंबर का होगा और सेक्शन डी आपका 30 नंबर का होगा। इसमें सेक्शन ए में आपका अपठित अवबोधन यानी जो पैसेज होते हैं अनसीन पैसेज जो आपने कभी पढ़े नहीं होते। सेक्शन बी में रचनात्मक कार्य यानी आपको इसमें पत्र लिखना होगा या फिर आपका अनुच्छेद लिखना होगा। थर्ड में आपका व्याकरण होगा और फोर्थ में आपका पठित अवबोधन यानी जो चैप्टर आपने पढ़े हुए हैं उनमें से क्वेश्चन होंगे। क्वेश्चन कैसे होंगे वो सब हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, ऐसे ही आपको आपकी क्लास का कंटेंट हमारे चैनल पे मिलता रहेगा। तो सबसे पहले हम सेक्शन ए में क्या क्या आएगा, कैसे आएगा, वो सब हम डिस्कस करते हैं। खंड का में आपका अपठित अवबोधन यानी 10 नंबर का आएगा और ये पैसेज पूरा एक ही गद्यांश होगा 10 नंबर का। उसमें अति यानी आपका वन वर्ड आंसर होंगे, यानी आपको एक शब्द में आंसर करना होगा, पूरे एक वाक्य में आंसर करना होगा। और जो आपको पैसेज दे रखा होगा, एक गद्यांश दे रखा होगा, उसका कि मतलब किसी भी बारे में, अगर लड़कियों की सुरक्षा के बारे में, तो उसका आपको शीर्षक लिखना होगा एक शब्द में या दो शब्द में, वो 1 नंबर का होगा। और कुछ बहुविकल्प प्रश्न, भाषिक कार्य यानी व्याकरण के क्वेश्चन पूछे जाएंगे 3 नंबर के, वो मैं आपको आगे बताऊंगी कि भाषिक कार्य में कौन कौन से क्वेश्चन किस किस ग्रामर के टॉपिक से आएंगे। तो ये 10 नंबर का यहाँ पे हो गया। सेक्शन बी जो होगा वो आपका सेकंड क्वेश्चन आएगा यहाँ पे, औपचारिक या अनौपचारिक दोनों में से कोई एक पत्र आएगा। कौन कौन से टॉपिक में आएगा वो भी मैं आपको आगे बताऊंगी। और इसमें भी आपको, आप ज़्यादातर क्या करते हैं फीलिंग्स लिख देते हैं ना, फीलिंग्स, आपको फीलिंग्स नहीं लिखनी होती, आपको पूरा पत्र लिखना होता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। 5 नंबर का होगा ये। चित्रवर्णम और अनुच्छेद लेखन में से दोनों में से आपको कोई एक करना होगा, दोनों अथवा में आएंगे, या तो चित्र देख के लिखो वाक्य या फिर अनुच्छेद का एक टॉपिक दे रखे होंगे वो वाक्य। और मंजूषा भी, यानी आपको मंजूषा दी जाएगी उसमें सिर्फ वर्ड छांट के लिखना होते हैं। तो ये 5 नंबर का होगा। फिर आपका एक क्वेश्चन आता है फोर्थ क्वेश्चन, हिंदी वाक्य को संस्कृत वाक्य, यानी हिंदी में लिखा होगा कि मैं खाना खा रही हूँ, आपको इसे संस्कृत में कन्वर्ट करना होगा। ये भी 5 नंबर का आएगा। टोटल 15 मार्क्स यहाँ पे हो गए। सेक्शन सी जो होगा वो व्याकरण का होगा। व्याकरण के कुछ टॉपिक्स हैं, कितने नंबर के आएंगे और कैसे क्वेश्चन आएंगे मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले संधि, जो कि व्याकरण का टॉपिक है, इसमें आपको आंसर लिखने होंगे, 4 क्वेश्चन होंगे और वो भी MCQ 4 क्वेश्चन होंगे, वो भी फिर ऐसे ही आपके आएंगे। 5 चॉइस में होंगे, मतलब 5 में से कोई 4 करने होंगे, ऐसे आते हैं। शब्द रूपाणी ये बहुविकल्प है, यानी MCQ type होंगे और 4 नंबर के आएंगे। धातु रूपाणी में भी यानी चार दे रखे होंगे, दोनों चारों में से कोई एक करेक्ट होगा, ऐसा वाला। धातु रूपाणी भी बहुविकल्प होंगे, 4 नंबर के आएंगे। कारक उपपद विभक्तियाँ भी आपका MCQ type में होंगे, 4 नंबर का आएगा। नेक्स्ट प्रत्यय आपका, प्रत्यय भी आपका MCQ type में 3 नंबर का आएगा। संख्या यानी अगर आपको दे रखा हो कि 14 लिखा है तो 14 को क्या कहते हैं, चतुर्दश कहते हैं, या 15 लिखा है तो पंचदश कहते हैं, तो वही आपको लिखनी होगी। और लघुरात्मक यानी इसमें आपको वर्ड लिखना है, जस्ट लाइक पंचदश लिखा तो वो लघुरात्मक आप में आता है, ये 2 नंबर का आएगा आपका। आधे आधे नंबर के 4 होंगे। उपसर्ग आपका लिखने आएगा, ये 2 नंबर का होगा, और अव्यय आएंगे 2 नंबर के। टोटल 25 मार्क्स यहाँ पे हो गए। नेक्स्ट खंड का है पठित बोधनम, यानी जो आपका चैप्टर्स हैं में से और कौन कौन से चैप्टर आएंगे वो भी मैं आपको अभी बताऊंगी। तो गद्यांश, एक गद्यांश आएगा सबसे पहले, उसमें एक वन वर्ड आंसर, एक पूरी लाइन का आंसर और एक भाषिक कार्य में से 2 क्वेश्चन। तो ऐसे यहाँ पे पूर्ण वाक्य भी 2 हो जाएंगे। पूर्ण वाक्य एक होगा पर 2 मार्क्स का होगा, ये आपका 2 होंगे पर आधे आधे नंबर के होंगे, और ये आपका 2 नंबर का होगा। ऐसी पद्यांश में भी है और ऐसी नाट्यांश में भी है। एक 13 क्वेश्चन गद्यांश का हो जाएगा, 14 पद्यांश का हो जाएगा, 15 नाट्यांश का हो जाएगा। 16 क्वेश्चन जो होगा आपका वो प्रश्न निर्माण का होगा। इसमें आपको पूरा पूरा वाक्य लिखना है, यानी राम खाना खा रहा है तो कौन खाना खा रहा है, यहाँ पे आपको कौन जो है वो बनाना है, जो प्रश्न निर्माण, ये आपको टीचर भी आपको सिखा देगी। 4 नंबर का आएगा। अव्यय तथा भावार्थ, यानी जो अन्वय होती है आपकी, कोई आपकी बुक में कोई पोयम होती है और फिर उसका आपको अर्थ समझना होता है, वैसी एक पोयम आएगी, उसका अन्वय और भावार्थ आपको लिखना होगा, वो भी आपको मंजूषा से देख के लिखना होता है, तो बहुत ईजी होता है। घटनाक्रम आएगा जो कि 4 नंबर आएगा, 8 लाइन होंगी, ऊपर नीचे होंगी, किसी भी चैप्टर में से आपको उसे सही करके लिखना है, ये 4 नंबर का होगा। और फिर 19 क्वेश्चन में आपको प्रसंग अनुसार अर्थ लिखना होगा, कोई भी शब्द रखा उसका अर्थ सही चुनना होगा, ये भी, और शब्दार्थ को मिलाना होगा, यानी आपकी बुक में जो शब्दार्थ लिखे होते हैं उन्हें मिलाना होगा। तो ये 2-2 नंबर के होंगे, टोटल 30 मार्क्स का आपका, और पूरा 30 और सेक्शन बी 25, सेक्शन बी आपका 15, सेक्शन ए 10 मार्क्स का, टोटल मिला के 80 मार्क्स यहाँ पे काउंट होते हैं।
यहाँ पे आप पूरा देख भी सकते हैं, ये पूरा दे रखा है। नेक्स्ट आगे हम देखते हैं, अब पठित गद्यांश में आएगा क्या क्या। मैंने तो बता दिया कि गद्यांश आएगा, पर गद्यांश में कैसे आएगा, तो गद्यांश में एक शीर्षक लेखनम का क्वेश्चन आएगा। अनुच्छेद भाषिक कार्यम में क्या क्या आएगा मैंने बताया था कि मैं बताऊंगी। तो वाक्य कर्ता क्रिया, यानी वाक्य में कर्ता और क्रिया चुनना होगा। कोई ऐसा क्वेश्चन आ सकता है नहीं, कोई वाक्य दे रखा है उसमें बताओ कर्ता कौन है, क्रिया कौन है, ये क्वेश्चन आ सकता है। कर्ता क्रिया अन्वंती, विशेषण विशेष्य चयन, यानी कोई वाक्य दे रखा होगा कि सुंदर बालिका, तो इसमें विशेषण क्या है, सुंदर है, विशेष्य क्या है, बालिका है, तो ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं। पर्यायवाची विलोम, तो पर्यायवाची आ सकता है कि इस वाक्य में पर्यायवाची शब्द बताइए या इस वाक्य में विलोम शब्द बताइए, तो ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं। और सर्वनाम स्थानीय संज्ञा प्रयोग, यानी अगर यहाँ पे संज्ञा की जगह अगर हम सर्वनाम कौन सा ऐड करें, ये भी क्वेश्चन आ सकते हैं भाषिक कार्य में। सेकंड क्वेश्चन औपचारिक और अनौपचारिक पत्र लेखन में है, तो कैसे औपचारिक पत्र कैसे आ सकते हैं, अवकाश के लिए आ सकता है, स्वच्छता मतलब स्वच्छता अभियान के लिए आ सकते हैं, और आपका विद्युत द्विभागाय और आरक्षकलाशय प्रकाशय इत्यादि, यानी लाइट नहीं आ रही है या फिर सुरक्षा के लिए चाहिए, तो कुछ इस टाइप में आपके आ सकते हैं औपचारिक पत्र। अनौपचारिक पत्र पिता के लिए आ सकते हैं और निमंत्रण के लिए आ सकते हैं, वर्धापन के लिए आ सकते हैं, किसी को परिणाम यानी आपका रिजल्ट की सूचना देनी है वो आ सकते हैं। और ऐसी आपके इस टॉपिक पे ही, इसी टॉपिक से आएंगे और किसी टॉपिक से नहीं आएंगे। तो हर एक एक लेटर इन टॉपिक से तैयार कर लीजिए तो आपका रेडी हो जाएगा। चित्रधारित वर्णम और अनुच्छेद में तो आपको मंजूषा दी जाएगी, तो आपको उसी में से सेंटेंस बताने। हिंदी भाषा में शब्द दे रखे होंगे, संस्कृत में तो इसमें भी कुछ अलग नहीं है। संधि आपका आ रहा है, तो संधि में कौन कौन सी संधि आ रही है, स्वर संधि में दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि ये आ रही है। और व्यंजन संधि में जश्व संधि, माँ स्थाने अनुस्वार ये वाला आएगा। और विसर्ग संधि में उत्वम और रत्वम आएगा। ये आपका संधि का काम आएगा 4 नंबर में, यही आपको पढ़नी है बस। नेक्स्ट शब्द रूपाणी में आपको अकारांत पुल्लिंग शब्द का बालकवत ये याद कर लेने हैं आपको सारे। इकारांत में कविवत, उकारांत में साधुवत, त्रिकारांत में पित्वत, अकारांत में स्त्रीलिंग का लतावत, इकारांत स्त्रीलिंग में नदीवत और त्रिकारांत में मातुवत। और हलंत में आपको राजन, भवत, विद्वस, गुणिंग ये सब याद करना है। सर्वनाम शब्द में अस्मद, युष्मत, तत्, इदम, किम और त्रिषु लिंगेशु, यानी ये सारे सर्वनाम याद करने हैं।
धातु रूपाणी में आपको ये सारे धातु के रूप याद होने चाहिए, जैसे लाइक पट का पटती पठत पठंती, गम का गच्छति गच्छत गच्छन्ति, वद का वदति वदत वदंती, ऐसे होता है। अब ये सारे आपको याद करने हैं, इन्हीं में से क्वेश्चन आएंगे। कारक उपपद विभक्ति में द्वितीय विभक्ति में उभयता, अधिक, परिता, समय, निक्षा, ये सारे द्वितीय विभक्ति में यूज़ होते हैं। सह, साकम, समम, साधनम, ये सारे तृतीय विभक्ति में यूज़ होते हैं, तो ये आपको याद रखने हैं। विना हमारा पंचमी विभक्ति में यूज़ होता है, तो ये आपको याद रखना है कि द्वितीय में ये सारे यूज़ होते हैं, तृतीय में ये सारे यूज़ होते हैं, चतुर्थी में, और ये याद कर लेने हैं पूरे। प्रत्यय में आपको क्त्वा प्रत्यय, तुमुन प्रत्यय, लिप प्रत्यय, क्तवतु प्रत्यय, श्रित प्रत्यय, शानच प्रत्यय और कत प्रत्यय, ये आपके प्रत्यय आएंगे। संख्या आपको 1 से 100 तक आनी चाहिए और 1 से 4 में प्रथमा विभक्ति, यानी 1 से जो 4 तक की होगी ना वो तो आपको हर विभक्ति में आनी चाहिए, ये बोला है। उपसर्ग आपको द्विविंशति तक, द्वाविंशति तक आने चाहिए। अव्यय में आपका ये आ जाएगा अत्र तत्र अन्यत्र सर्वत्र यत्र एकत्र उभयत्र। काल बोधक में यदा तदा सर्वदा एकदा पूरा अधुना अधा श्व। प्रश्न बोधकानी में किम कुत्र, यानी कैसे हम प्रश्न पूछते हैं और अगर कुछ अलग बताते हैं, तो ये सारे अव्यय आपके आ जाएंगे। पठित अवबोधनम में आपका भाषिक कार्य में वाक्य में कर्ता या क्रिया बताइए, विशेषण या विशेषण बताइए, या फिर इसमें पर्यायवाची विलोम बताइए। ऐसे ही होंगे पद्यांश में भी और नाट्यांश में भी। नेक्स्ट यहाँ पे श्लोक आएगा और श्लोक यानी अन्वय आएगा, घटनाक्रम सार आएगा, और ये आपका पार्ट में से ही क्वेश्चन आएंगे। आपको चैप्टर के भी क्वेश्चन आंसर याद होनी चाहिए। अब कौन कौन से चैप्टर आएंगे आप यहाँ से स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। पहला पार्ट आएगा भारतीय संगीति, दूसरा चैप्टर आएगा स्वर्ण काका, तीसरा चैप्टर आएगा गोधनम, पांचवा चैप्टर आएगा सुक्ति मुक्तकम। तो चैप्टर नंबर 4 जो है वो नहीं आ रहा। और छठा पार्ट आएगा भ्रांतोबाला, फिर चैप्टर नंबर 7 और चैप्टर नंबर 8 भी नहीं आ रहा। नवम पाठ आपका सिक्ता सेतु, दशम पाठ जटायु शौर्णम, एकादश पाठ पर्यावरणम और द्वादश पाठ वामन प्राण स्वरूपम। तो 3 चैप्टर आपके नहीं आ रहे, बाकी 1 से लेके 12 तक आपके चैप्टर आ रहे हैं। तो आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। बुक की कोई प्रॉब्लम है तो बुक आपकी शेमुषी है, प्रथम भाग यानी द्वितीय भाग तो 10th class में है, प्रथम भाग 9th class में। और अभ्यासन भाव ये आपकी व्याकरण की पुस्तक है और व्याकरण विधि आपकी एक और व्याकरण की बुक है, तो यह भी आप ले सकते हैं अगर आपकी टीचर कहें तो। तो यहाँ तक आपका सिलेबस I hope आपको समझ आ गया होगा। कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा। Thanks for watching you, bye bye guys.